प्रतेश सरकार ने ये आदेश तो देद ये हैं कि साथ प्रतिशत पर निजी बस चालक बसों को चलाएंगे और पुराना किराया ही बसूलेंगे लेकिन उनका खर्चा कैसे बुरा होगा इस बारे में एक पल के लिए भी नहीं सोचा उन्होंने कहा कि जब बाहरे राज़यों में बसे जानी थी तो निजी बस चालकों ने जान हथेली पर रखकर पर देश सरकार का साथ दिया और हर आदेश को माना लेकिन अब परदेश सरक सरकार को ग्यापन सोबा गया है जिसमें मांग की है कि या तो बसों का खिराय बढ़ाय या फिर 60 प्रतिश्रत बाली शर्ट को हटा ले या 40 प्रतिश्रत की सबसीडी दिजाए उन्होंने कहा कि सरकार की शर्ट के अंसार अगर बसों को चलाएंगे तो आमदनी कम और खर्च साफ करना चाहते हैं उन्होंने कहा कि जो शर्टे सरकार ने नीजी बस चालकों पर थोपी गई हैं उन शर्टों पर बसों को चलाना बहत मुश्किल है आज सोलन में नीजी बस उपरेटर संकी एक अपाद बैठक हुई और उसमें हमने जिलादीश सोलन के माध्यम से परदेश सरकार के मुखे मंतरी, परिवेहन मंतरी, सेगरेटरी ट्रांसपोर्ट और कमिशनर ट्रांसपोर्ट को अपनी मांगों का एक ग्यापन उन्हें आज दिया है, जिलादीश महदे से हम मिले हैं आज, और जिलादीश महदे ने हमें आशवशन दिया है कि आपकी जो ये मांगे हैं, इसे परदेश सरकार तक पहुंचाया जाएगा और इस पे जल्द से जल्द परदेश सरकार से फैसला करवाया जाएगा, उसमें हमारी मुखे है वो ज्यादा हो रहा है और उसमें हमें इंकम तो होई नहीं रही है जिस वज़र से हिमाचल के निजी बस ऑपरेटर्स को दिक्कत आ चुकी है और हमने परदेश सरकार से मांग की है कि जो हमारी 40% सीटे बचती है उसमें में सबसिडी के तौर पे पैसे दिये जाएं और ऐसा नहीं है कि हम परदेश सरकार पे दबाव बना रहे हैं या आम आदमी की जेब से हम इस संक्रिट काल में हम उनके पैसे ज्यादा खर्च करवाने के चक्कर में हैं लेकिन हमारी जो बसीज है उसमें खर्चा इतना हो रहा है कि खर्चा एक रुपए और 25 पैसे की आमदनी है तो हम लगातार अपनी जेब से पैसे खर्च करके निजी बसीज को कैसे चला सकते हैं सबसे बड़ी दिक्कत ही आ चुकी है समय और हमने ग्यापन ये दिया है कि जब तक सरकार हमारी मांगों पे सानबूती पूरोग विचार नहीं करती तब तक सोलन के निजी बस ऑपरेटर अपनी बसे नहीं चलाएंगे